हलो दोस्तो गूड बॉर्निंग इट्स फाइव थर्टी इन दा मॉर्निंग मैं और जेटी बहुत सुबह सुबह पट्याला अपने घरों से निकले फार्म पे अरली पहुंचे ताके हम हमारी घोडी करम को मेटिंग के लिए लुध्याना आयाली धिलों स्टड पे ले जाएं हॉर्स ब्रीडिंग सबका सपना रहता है मगर उस सपने के पीछे बहुत सारी एफर्ट होती है जो लोग उस एफर्ट से कभी नहीं गुजरे उनको उसके बारे में नहीं मालुम रहता फार्म पे पहुंचे आते ही एक बार भोडों के पास चक्कर लगाया सनलाइट आ गई है तो मेरी कोशिश रहती है कि फाल तू लाइट कोई भी न जले एक स्टर्ड फार्मर का या एक होर्स मैन का हमेशे ही शेडियूल बीजी रहता है क्योंकि उसके करने के लाइक बहुत सारे काम होते हैं आज पूरा दिन करम की मेटिंग में और उसके लिए की जाने वाली एफर्ट में जाएगा जेटी हमारी गाड़ी ले आए हैं जेटी अटैच करेंगे इसको हमारे हॉर्स टेलर के साथ आजकल मैं वीडियो ग्राफी में रहता हूँ और जेटी सब काम करने में बिजी रहते हैं अदर्वाइज पहले ये सब काम मैं करता था मगर मेरी कोशिश ये है कि जेटी को जादा से जादा एक्सपोजर मिले और वो अपने आपको एक अच्छे ट्रेनर और हॉर्स मैं के तोर पे पॉलिश कर सके स्टर्ड फाम में जितने घोड़े जरूरी हैं स्टेवल जरूरी हैं एक अच्छा हॉस ट्रेलर होने से आपका समय और एनरजी दोनों चीजे बचती हैं और घोड़े भी सेफली आप कहीं भी बिले जा सकते हैं हमारा ये ट्रेलर फॉरन के ट्रेलर की बिलकुल नकल है साइज में छोटा है और गाड़ी से बिलकुल भी बाहर नहीं चलता है इसलिए एक्सिडेंट का डर और ओवर्टेकिंग का डर बिलकुल कम रहता है करम वैसे तो एक बहुत अच्छी गोड़ी है मगर जब भी इसको ट्रेलर में चड़ना हो तो ये थोड़ी परेशान हो जाती है इसलिए इसको बिना ट्रेलर के किसी दूसरी ओपन गाड़ी में ले जाना तो पॉसिबल ही नहीं है एक बहुत बड़ी मजबूत और तगड़ी गोड़ी होने की वज़े से ये हमेशा हमारे लिए एक डर का सबब बना रहता है कि ये कहीं अपने आपको जखमी ना कर ले नॉर्मली आजकल गोड़े भी बिलकुल सुस्ती से चलते हैं मगर ये गोड़ी हमेशा ही नाशते हुए चलती रहती है गोड़े को तूसरे फार्म पे लेके जाना है इसलिए उसकी सफाई जरूरी है कि अगर आप गंदा गोड़ा लेके जाएंगे तो वो बिलकुल भी आपको शोबा नहीं देता और करम काफी बार इस ट्रेलर में चड़ चुकी है मगर फिर भी हर बार ये एक पर्टिकुलर समय जरूर लेती है चड़ने के लिए और काफी सारी एफट भी इसके लिए करनी पड़ती है जुगल जी अपने हाथ की एक्स्टेंशन के तोर पे इस डंडी को यूज़ कर रहे है गुंडी भी साथ में अपना रोल प्ले कर रही है कुछ करना पाए मगर वो भी इस इवेंट में पूरी तरह से शामिल है शेफट की हमेशा ही आदत रहती है हिलती हुई चीज़ों को पकड़ना स्पेशली जानवरों को घेरना के वो इदर उदर ना भागे ये घोडी हमेशा ही काफी समय ट्रेलर में लोडिंग के समय ले लेती है हम लोग भी इस चीज़ से यूज़ टू है लखी लिए आज यूगल जी भी है तो ये काम थोड़ा आसान हो जाएगा फिर भी नए लोगों के लिए घोड़ों को ट्रेलर में लोड करना काफी हैडडिक वाला काम रहता है और ये डिस्की भी है कई बार घोड़ा उल्टा आ जाए या आपके उपर गिर जाए या आपको छोट लगा दे खैर जो आज का विश्य ये है के घोड़ी को मेट कराने में कितनी एफट जाती है मैं उन लोगों को बड़ा रिस्पेक्ट करता हूँ जो लोग अपनी घोड़ीों को साउथ से महराष्टरा से गुजराथ से पंजाब में मेटिंग के लिए भेजते हैं काफी लंबा सफर रहता है घोड़ीयां ट्रांसपोर्टेशन में काफी सारे मूड्स भी चेंज कर जाती है ये घोड़ी आज जाएगी मेटिंग के लिए मगर इसकी कोई गैरेंटी नहीं कि ये प्रेगनेंट होगी या नहीं होगी ये कंसीव होगी या नहीं होगी फिर भी एफर्ट्स करनी जरूरी है ब्रीडिंग में मैं मानता हूँ कि आपका लग बहुत मैटर करता है कुछ लोगों का लग इतना शांदर होता है कि वो पहली मेटिंग में ये उनकी गोड़ी प्रेगनेंट हो जाती है समय से बच्चा देती है और बच्चा हेल्दी होता है और वो उसको फोल हीट में ही दुबारा मेट करा देते है मगर कई बार आपका लग साथ ना दे तो एक नहीं बहुत सारी मेटिंग में जाके आपकी गोड़ी प्रेगनेंट होती है मान लीजिए बीच दिन बाद गोड़ी सीजन में आती है और पांच बार वो प्रेगनेंट ही नही पांच बार आपको उसको लेके जाना पड़ा तो मान लीजिए आपके सौ दिन उसमें वेस्ट हो गए खाली सौ दिन मत मानी है उसके लिए पैसा आपका कितना लगेगा वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हो ट्रक का भाड़ा, डॉक्टर का खर्चा उतने महीने घोड़े का खाने पीने का खर्चा अगर परफेशनल ही आप एक एक चीज़ को सोचोगे तो ये पड़ी हैड़िक है घोड़ी को प्रेगनेट कराना और आजकल घोड़ों की मेटिंग फीस भी बहुत ज़ादा होने की वज़े से वो लोग एक या दो मेटिंग जी देते हैं स्पोज कीजिए आपको बार बार चार पांच बार मेटिंग फीस देनी पड़ जाए तो एक आम आदमी का क्या बनता है दूसरी बात ये फिर बहुत सारी घोड़ियां पहले तो समय से प्रेगनेट नहीं होती प्रेगनेट होती है तो वो बिमार रहती है या वो बच्चा देती है जो पैदा होते ही मर जाता है तो एक ब्रीडर की जो जॉब है वो बड़ी ही टफ जॉब है और फिर लोग सोचते हैं कि घोड़े दिन पर दिन महंगे क्यों होने लगे घोड़े महंगे होने का कारण घोड़ों की मेटिंग फीस डॉक्टर्स के खर्चे गोडों की कीपिंग का खर्चा उन पे किये जाने वाले सारे खर्चे उनसे पैदा होने वाले बच्चों में ही एड होते हैं और जरूरी नहीं कि सब बच्चे महंगे भाओ में बिखने वाले हूं बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो 2-3-4 लाक रुपे खर्चा करने के बाद भी शायद आपको 40 अजार में भी बेचने पड़े जा गिफ्ट भी देना पड़े इसलिए होर्सेज डे बाई डे गुड होर्सेज जो हैं महंगे होते जा रहे हैं और अगर आप होर्समेन अपनी पूरी एफर्ट और समय की वैल्यू लगाए तो शायद घोड़ा बहुत ही जादा कीमती हो जाए अब देख सकते हैं इस घोड़ी ने कितना समय अभी तो ये एडिटेड वीडियो है कितनी एफर्ट इसको अपलोडिंग और सारी गाड़ी में लोड़ करने के लिए हो गई है अभी इसको लोड़ करने के बाद हमारा सफर करीब रहेगा धाई से पौने तीन घंटे का सफर है क्योंकि गाड़ी के पिछे ट्रेडर लगा होने की वज़े से हम लोग अपनी स्पीड साथ पैसट किलोमेटर पर आवर से जाज़ा नहीं जा सकते और बीच बीच में रुके भी देखना पड़ता है कि कोई टायर में हवा तो कम नहीं क्योंकि काफी रिस्क है अगर घोड़ा गाड़ी आपकी गाड़ी के पीछे लगी हो आप ज्यादा स्पीड नहीं कर सकते हाथी का पैर ही है फाइनली घोड़ी ने मूल बना लिया है कि वो चली जाएगी और ये धीरे धीरे अंदर जा रही है हम लोग हमेशा पेशेंट से काम करते है और घोड़े को मारते नहीं ना ही डराते है कोशिश ये रहती है कि वो कामली ही इस ट्रेलर में चड़ जाए भले उसमें थोड़ा टाइम लग जाए आज जुगल जी के साथ जुगल जी की हेल्प कर रहे हैं हमारे नए हलपर ईश्वर जी एश्वर जी राजस्तान के रहने वाले हैं इनको करीब 10 दिन हुए हमारे फार्म पर आते हुए और इनों ने फार्म का काम बहुत ही अच्छे से बड़े प्यास से जबादे है बद पीछे एक दम ही आते हैं मैं एक बड़ी खासित मानता हूँ कि यो लोग बड़े पेशन्स वाले हैं और घोड़ों से खूब प्यार करते हैं घोड़े के काम में सबसे बड़ी की है पेशन्स एंड हॉर्स लव फाइनली शी इस इन कुंडी इस टिल एक्साइटेड आज हमारे साथ थोड़ा एक और सबक भी मिला लॉक डाउन का समय चल रहा है हमारी गाड़ी का एक टायर रस्ते में पंक्चर हुआ और वो थोड़ा पंक्चर में चल गया तब तक वो टायर बिलकुल ही ब्रस्ट हो गया पिर हमने रस्ते में टायर चेंज किया और पूरे समय यही डर लगा रहा कि अभी फालतू आपके बस पेर टायर नहीं है तो वो एक डर पूरे समय रहा कि अगर एक टायर और फ्लैट हो गया तो आपका क्या बनेगा तो गोड़ों की ट्रांस्पोर्टेशन हमेशा से ही टॉफ जॉब है क्योंकि उसमें घोड़े को चोट लगने का खत्रा हमेशा से बना रहता है हमारी जर्नी स्टार्ट हुई टूवर्ड्स लुध्याना तो आयाली धिलो स्टर्ड और सरभजी सिंग अयाली हम पहुँच गए अयाली धिलो स्टर्ड सरभजो सिंग जी अयाली का ये स्टर्ड फार्म है इसमें बहुत सारे घोड़े हैं सरवजोद एक यंग होर्समेन है मगर बड़े एक्सपीरियंस्ट ब्रीडिंग में भी इन्होंने काफी अच्छा नाम कमाया है और इनका गोड़ा लाल रतन आज कल ब्रीडर्स की फर्स्ट चौाइस है गोड़ी की मेंटिंग सकस्थेस्फुली हो सके और विदाउट एनी इंजरी हो सके तो उसकी ठांगों को बान लिया जाता है मेंटिंग के बाद गोड़ी को हमने थोड़ी दिर खुला छोड़ा ताके हम इसको घूमने दे कईवर मेटिंग के बाद घोड़ी को भगाया भी जाता है ताके वो अपने आपको थोड़ा भाग के फिट कर ले और इसको यहां घूमने दिया गया फिर लोटने दिया गया उसके बाद हमारा वापसी का सफर शुरू हुआ और आज से करीब पंदरा दिन बाद पता चलेगा कि यह घोड़ी प्रेगनेंट है या नहीं है तो एक ब्रीडर की जो एफट है एक बच्चे को पैदा करने के लिए यह उसमें से कुछ चोटा पार्ट है इसमें बहुत सारी बाते अभी बाकी है जो गोड़ीयां रिपीटर होती है उनके लिए क्या किया जाए और कितनी पेशन्स चाहिए इस काम को अंजाम देने के लिए